आप सभी को नमस्कार दोस्तों, और आज है SENSEX की एक्सपायरी और मैंने अपना स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करके रख लिया है और आज मैं लाइव ट्रेड करूंगा और सिर्फ वन थाउजेंड रुपीज़ से ट्रेड करने वाला हूँ मैं। उस, उससे ज़्यादा का फंड मैं नहीं रखूँगा। देखिए वन थाउजेंड अभी मेरे अकाउंट में है भी नहीं, मैं ऐड करने जा रहा हूँ। सबसे पहले ऐड कर लेते हैं वन थाउजेंड रुपीज़ अकाउंट में और सिर्फ हज़ार रुपये से आज ट्रेडिंग करेंगे। और मैं पिछले एक हफ्ते से भी ज़्यादा टाइम से ट्रेड नहीं कर रहा हूँ। पिछले मंडे के पिछले मंडे मुझे जो लॉस हुआ था वो SENSEX में हुआ था, और तो लगभग उनतीस सौ रुपये का वो वीडियो मैंने बनाया था, वो आप जाके देख लीजिएगा। तब से मैंने पेपर ट्रेडिंग किया, बहुत सारा मेहनत किया, ऐसा नहीं कि ट्रेडिंग छोड़ा, क्योंकि अगर लॉस हो रहा है तो किस कारण से हुआ, कहाँ मेरी गलती थी। उसके बाद से लगभग दस बारह दिन हो गया मैंने ट्रेड नहीं किया था, और उसके बाद आज मैं ट्रेड कर रहा हूँ। तो ये फटाफट से कैंडल देख लीजिए। तो थाउजेंड रुपीज़ मेरे अकाउंट में डाले हैं, उस हिसाब से ट्रेड करूँगा। तो ये कैंडल जो रिजेक्शन कैंडल आया है नीचे से, ठीक है, ये बड़ा अच्छा कैंडल है, बट इसके ऊपर जो मैंने इंडिकेटर लगाया है जिसका नाम है सुपर ट्रेंड, इसके पास जाएगा तो मैं पुट में एंट्री करूँगा, मैं कॉल में एंट्री नहीं करूँगा। ये मेरी स्ट्रैटेजी है। फिर देखते हैं मार्केट कहाँ जाता है। तो यहाँ पे अभी स्ट्राइक प्राइस जो मैंने सेलेक्ट करके रखा है ये देख लीजिए, ऐसे चल रहा है। और थोड़ा वेट करेंगे क्योंकि अभी दो बज के उनतीस मिनट उनतालीस मिनट हो रहे हैं और मेरे दोनों स्ट्राइक प्राइस सेलेक्टेड है। बट अगर मूवमेंट नहीं आएगा तो मैं स्ट्राइक प्राइस चेंज भी कर देता हूँ फटाफट से। तो टाइम हो गया है तीन बज के दस मिनट और मेरा स्ट्राइक प्राइस आ गया है इकहत्तर हज़ार छः सौ के पुट में मैं एंट्री लूँगा और मैं अपना प्राइस लगा देता हूँ लगभग एक रुपये अस्सी पैसे के आसपास, एक रुपये अस्सी पैसे ही लगा देता हूँ, ठीक है। और थाउजेंड रुपीज़ के अंदर मुझे मिल भी जाएगा और लगभग थर्टी परसेंट यानी कि बीस पच्चीस परसेंट या तीस परसेंट के ऊपर प्रॉफिट दिखेगा तो मैं बुक कर दूँगा, क्योंकि SENSEX के साथ मेरा जो हिस्ट्री रहा है वो अच्छा नहीं रहा है, हमेशा लॉस होता है मुझे। और बहुत दिन के बाद मैं ट्रेड भी कर रहा हूँ तो मैं प्रॉफिट में बुक करूँगा। तो दो रुपये चालीस पैसे के लगभग पचास पैसे के ओहो अच्छा ये अच्छा हुआ, दो पचास के ऊपर ही बुक हुआ है। चलिए देखते हैं कितने बुक हुआ है। दो सत्तर पे बुक हुआ है, मैंने मार्केट प्राइस पे बुक किया था, जनरली ये नीचे बुक होता है, तो दो सत्तर पे बुक हुआ है। और फिलहाल में जो जो स्ट्राइक प्राइस था वो दो पैंतालीस दो पचास के आसपास चल भी रहा है। कोई बात नहीं, मुझे रिग्रेट नहीं है, ठीक है, अच्छा प्रॉफिट हो गया। अगर हज़ार रुपये लगा के आपको साढ़े चार सौ रुपये का प्रॉफिट मिल रहा है तो स्ट्रैटेजी ठीक काम कर रही है। बट मुझे लॉस भी होता है इस स्ट्रैटेजी के साथ साथ। तो देखिए तीन बज के दस मिनट उनतालीस सेकंड पे मैं गया और तीन बज के दस मिनट तिरपन सेकंड में निकल गया। हालांकि मैं इतना देर नहीं, काफ़ी पाँच मिनट तक रुकता हूँ, बट ये वाले strike price out the money था, तो आउट द मनी में इतना देर रुकना वो भी तीन बजे के बाद बहुत रिस्की होता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत धन्यवाद।